Back to my channel. If you are new viewer please subscribe my channel for more videos. आज हम बात करते हैं कि मेरे पास YouTube पर कमेंट्स आ रहे थे कि मैम आप कार्यपालक मजिस्ट्रेट, जिसे इंग्लिश में EXECUTIVE MAGISTRATE भी कहते हैं, कि पावर क्या होती है और वह कितनी सज़ा दे सकता है, सेंटेंस दे सकता है, इस पे एक वीडियो बनाए या इसका आंसर दें। तो इन सभी प्रश्नों का उत्तर देने के लिए आज मैंने ये वीडियो तैयार की है, जिसमें मैंने बताऊंगी कि कार्यपालक मजिस्ट्रेट it means executive magistrate कौन होता है और वह क्या काम करता है, डीएम, एसडीएम, आईएएस क्या इसी के पार्ट हैं या वह किसी को कितनी सजा और जुर्माना लगा सकता है EXECUTIVE MAGISTRATE यानी कार्यपालक मजिस्ट्रेट। ये वीडियो मैंने अपनी खुद की नॉलेज से और लॉ बुक्स में जो प्रोविजंस दिए हुए हैं उसके अकॉर्डिंग बहुत मेहनत से तैयार की है। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो, और वीडियो को लास्ट तक देखें तभी आपको समझ में आएगा। तो कार्यपालक मजिस्ट्रेट कौन होता है? कार्यपालक मजिस्ट्रेट या EXECUTIVE MAGISTRATE एक ऐसा न्यायिक अधिकारी होता है जिसे कानून के द्वारा कुछ लेकिन इम्पोर्टेंट वर्क दिए गए हैं। जैसे कानून को पढ़कर सजा सुनाने का काम जज के पास होता है, उसी प्रकार उसको एग्जीक्यूट करने का काम जो होता है, उस सुनाई हुई सजी को, सजा को एग्जीक्यूट करने का कार्य कार्यपालक मजिस्ट्रेट के पास होता है। तो सीआरपीसी का सेक्शन 20 कार्यपालक मजिस्ट्रेट को डिफाइन करता है और राज्य सरकार, स्टेट गवर्नमेंट कार्यपालक मजिस्ट्रेट नियुक्त अपॉइंट करती है और उन कार्यपालक मजिस्ट्रेटों में से एक क्या है, जिला मजिस्ट्रेट नियुक्त करती है। इट मीन्स कि जो डीएम होता है, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट होता है, वह EXECUTIVE MAGISTRATE का प्रधान मजिस्ट्रेट होता है। एसडीएम को भी सेम पावर होती है। तो राज्य सरकार EXECUTIVE MAGISTRATE को एडिशनल डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट और राज्य सरकार आवश्यकता अनुसार कार्यपालक मजिस्ट्रेट को उपखंड का भार साधक चार्ज ऑफ सब डिवीजन बना सकती है। राज्य सरकार EXECUTIVE MAGISTRATE की शक्तियों को कम और बढ़ा सकती है। तो सेक्शन 21 सीआरपीसी का बताता है कि विशेष कार्यपालक मजिस्ट्रेट के बारे में बात करता है सेक्शन 21। सेक्शन 22 बात करता है कि कार्यपालक मजिस्ट्रेट के स्थानीय अधिकारिता क्या है, जुरिस्डिक्शन क्या है। तो वीडियो में बने रही है, मैं आपको बताऊंगी कि EXECUTIVE MAGISTRATE कितनी सजा दे सकता है। तो सेक्शन 23 बताता है कि कार्यपालक मजिस्ट्रेट की अधीनस्थता की बात करता है। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि सभी कार्यपालक magistrate district magistrate means DM के अधीन होंगे। डीएम EXECUTIVE MAGISTRATE को ऑर्डर, अदर ऑर्डर भी दे सकता है और नियम भी बना सकता है अकॉर्डिंग टू लॉ।
सेक्शन 107 से लेकर 108, 109, 110 और अन्य ऐसे ही अदर सेक्शन कार्यपालक मजिस्ट्रेट के बारे में बात करते हैं। वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, इसलिए आपको इन सेक्शन को बुक से पढ़ना और समझना होगा। नेक्स्ट आते हैं कि कार्यपालक मजिस्ट्रेट का काम क्या होता है और क्या, तो चैप्टर 10 में सेक्शन 129 से लेकर 148 तक क्या है, कार्यपालक मजिस्ट्रेट के बारे में बात की गई है। और लोक व्यवस्था और शांति व्यवस्था बनाए रखने का महत्वपूर्ण कार्य कार्यपालक मजिस्ट्रेट में EXECUTIVE MAGISTRATE जो है करता है। जैसे सिविल बल, सिविल फोर्स का उपयोग करके क्या है, विधि विरुद्ध जमाव को तितर बितर कर सकता है जो EXECUTIVE MAGISTRATE है, और या आ, अगर वह उसके से भी नहीं होता है तो आर्म फोर्स का प्रयोग कर सकता है, सशस्त्र बलों का क्या है प्रयोग कर सकता है। पब्लिक न्यूसेंस, लोक उपद्रव में कार्य करना, यानी कि जो EXECUTIVE MAGISTRATE है वो लोक उपद्रव से रिलेटेड जो भी काम है उसको करता है। न्यूसेंस के अर्जेंट मामले जैसे कि सेक्शन 144 लगती है तो इन मामलों में भी क्या है EXECUTIVE MAGISTRATE काम करता है, वह इन सबको देखता है। तो सेक्शन 144 से 144 ए में क्या है न्यूसेंस एक जो है उसके अर्जेंट मामले को क्या है मजिस्ट्रेट देखता है। और सेक्शन 145 से लेकर सेक्शन 148 तक इमूवेबल प्रॉपर्टी से रिलेटेड विवाद भी EXECUTIVE MAGISTRATE ही देखता है। अब बात करते हैं कि EXECUTIVE MAGISTRATE कितनी सजा दे सकता है। तो 3 साल की सजा और 10,000 रुपये का जुर्माना कार्यपालक मजिस्ट्रेट EXECUTIVE MAGISTRATE दे सकता है। आप कहेंगे कि ये प्रोविजन कहाँ दिया गया है, तो पंजाब अमेंडमेंट एक्ट के सेक्शन 29 ए जोड़कर EXECUTIVE MAGISTRATE की सजा की बात की गई है, जो कि 3 साल और 5,000 रुपये जुर्माना। और जो है एक अमेंडमेंट हुआ 1980 के एक्ट संख्या 63 की धारा 2 द्वारा प्रथम वर्ग मजिस्ट्रेट के शब्द के स्थान पर क्या है कार्यपालक मजिस्ट्रेट शब्द जोड़ा गया। तो ये था, डेट थी 23/9/1980, इट मीन्स 23/9/1980 को क्या है ये अमेंडमेंट हुआ कि जो प्रथम वर्ग मजिस्ट्रेट का न्यायालय था वह कार्यपालक मजिस्ट्रेट का न्यायालय हो गया। जो शब्द था प्रथम वर्ग मजिस्ट्रेट उसके स्थान पर कार्यपालक मजिस्ट्रेट EXECUTIVE MAGISTRATE जोड़ा गया। तो फ्रेंड, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो, यूजफुल लगी हो, तो share my video, like and subscribe. किसी भी जान, किसी भी तरह की जानकारी चाहते हैं तो कमेंट करें। Thank you for watching this video.